Hello guys, welcome to my channel code story with Mike. तो आज हम अपने स्ट्रिंग Playlist का वीडियो नंबर 14 करने जा रहे हैं। मीडियम लेवल का क्वेश्चन है, Leetcode नंबर 28, बट काफ़ी ईजी है, समझ में भी आ जाएगा क्वेश्चन। ओके, क्वेश्चन का नाम है find the index of the first occurrence in a string. ठीक है, it has been asked by Google, Meta, Amazon, Microsoft, Qualcomm. और क्वेश्चन बहुत ईजी है समझना भी, सॉल्व भी कर लोगे। ठीक है, देखो एक हेस्टैक नाम का स्ट्रिंग दे रखा है और एक नीडल नाम का स्ट्रिंग दे रखा है। ये स्ट्रिंग है, नीडल की वैल्यू सैड है, हेस्टैक की वैल्यू सैड बट सैड है। आपको बस क्या करना है, ये वाली स्ट्रिंग बतानी है कि ये इस स्ट्रिंग में प्रेजेंट है कि नहीं, सबसे पहली अकरेंस। तो देख रहे हो सैड है ना यहाँ पर, तो सैड की पहली अकरेंस यहाँ पर है क्या? हाँ है, सैड तो है। पहली अकरेंस दो जगह प्रेजेंट है, एक सैड यहाँ है, एक सैड यहाँ है। पहली अकरेंस कौन से इंडेक्स में है? जीरोथ इंडेक्स पे है, है ना। Zero one two three four five six seven eight. तो इसका आंसर ज़ीरो होगा क्योंकि जीरोथ इंडेक्स पर सबसे पहली अकरेंस है सैड की, है ना। तो इसका आंसर ज़ीरो है। देखो आंसर ज़ीरो है। तो क्वेश्चन तो बड़ा सिंपल समझना, इसको सॉल्व भी बड़े आसानी से कर सकते हो, है ना। तो समझते हैं कि कैसे इसको सॉल्व करेंगे। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। ये एग्जाम्पल था, है ना। आपको ये चेक करना है कि ये वर्ड जो है इसमें प्रेजेंट है कि नहीं, अगर है तो सबसे पहला अकरेंस कौन सा है, वो इंडेक्स भेजना है। ठीक है, तो बहुत सिंपल सा एकदम जो सबसे नई अप्रोच हमारे मन में आता है उसी से सॉल्व हो जाएगा ये। ठीक है, कंस्ट्रेंट्स इतने हाई भी नहीं है कि ब्रूट फोर्स से सॉल्व ना हो, ब्रूट फोर्स सिंपल से भी ये सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पर ये ज़ीरो इंडेक्सिंग कर देते हैं, zero one two three four five six seven eight, इसका इंडेक्सिंग है ज़ीरो वन टू। तो यार बहुत सिंपल सा है। अब ये सोचो मैं क्या करूँगा, मैं अभी मान लेता हूँ मैं यहाँ खड़ा हूँ, ठीक है, मुझे इसी में इसी स्ट्रिंग में तो ढूंढना है ना कि ये प्रेजेंट है कि नहीं, राइट। तो मैं यहाँ पर स्टार्ट हो गया, ये मेरा आईथ इंडेक्स है, ठीक है, मैं यहाँ पर हूँ, आईथ इंडेक्स पर हूँ, तो ठीक है यहाँ पर खड़ा हूँ। अब मैं चेक करता हूँ कि क्या मैं यहाँ से खड़े होकर ये मुझे सैड मिल जाएगा क्या, एस ए डी। तो चेक करते हैं, है ना, बहुत सिंपल है, चेक करते हैं। एस तो जी, मैं आई मेरा ज़ीरो पर है, मैं जे यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, ठीक है, एस ए डी का जे ज़ीरो इंडेक्स से स्टार्ट किया। तो देखते हैं ये इस स्ट्रिंग का, इसका स्ट्रिंग का नाम क्या दे देता हूँ, एस वन दे देता हूँ, इसका एस टू दे देता हूँ, ठीक है। तो देखो एस वन का आई है ना, क्या है भाई, एस है, और एस टू का जे क्या है भाई, एस है, मतलब दोनों अभी इक्वल है, वी आर very good, है ना। तो ठीक है, आगे बढ़ के देखते हैं आगे के लेटर्स मिल रहे हैं कि नहीं। ठीक है, जे यहाँ पर आ गया, ठीक है, और फिर ठीक है, और यहाँ पर एस तो मैच कर गया था, ये दोनों मैच कर गए थे। अब ऑब्वियस है आगे का लेटर मुझे मैच करके देखना है, ठीक है। तो ऐसे करके चेक करेंगे, एस वन का आई प्लस जे क्या ये बराबर है एस टू का जे, है ना। तो याद करो एस वन आई, आई क्या था स्टार्टिंग में, अभी आई ज़ीरो पर ही खड़ा है, आई की वैल्यू ज़ीरो हो गई, लेकिन अंदर मैंने जे बढ़ा दिया है, देखो यहाँ पर ज़ीरो प्लस वन वन हो गया है ना, और एस टू जे, जे बोले तो वन है ना, तो एस वन का ज़ीरो प्लस वन यानी कि एस वन का वन क्या ये बराबर है एस टू के वन के, ठीक है। एस टू का वन में क्या है भाई, ए है, बहुत बढ़िया। एस वन के वन में क्या है, ए है, बहुत बढ़िया। अभी भी बिल्कुल सब सही जा रहा है, ये दोनों भी मैच कर गए है ना, ये ए और ये ए मैच कर चुके हैं, बहुत अच्छी बात है। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये दोनों जब मैच कर गए तो सिंपल है, अब आगे जे को आगे बढ़ाएंगे, देखेंगे सारे लेटर मैच कर रहे हैं कि नहीं। जे को यहाँ ले आए, ठीक है, जे को यहाँ ले आए, तो फिर से वैसे ही चेक करेंगे, एस वन का आई प्लस जे, ठीक है। याद करो आई तो ज़ीरो पे ही है स्टार्टिंग से, ज़ीरो प्लस जे को मैंने प्लस प्लस किया तो टू आ गया ना, और किससे चेक करूँगा, एस टू का जे से, है ना। तो एस वन का क्या हो जाएगा टू, और एस टू का क्या हो जाएगा टू। एस वन का टू क्या है, डी है, और एस टू का टू क्या है, डी है। भाई मैच कर गया है ना। अब देखो जे मेरा कहाँ पर आ गया, इसका मान लेते हैं लेंथ एम है, इसका मान लेते हैं लेंथ एन है। देखो तो जे कहाँ आ गया, एन माइनस वन तक पहुँच गया, मतलब हमें पूरा का पूरा कैरेक्टर मैचिंग मिल चुका है, हमें पूरा का पूरा कैरेक्टर मैचिंग मिल चुका है एस ए डी, तभी तो जे यहाँ तक पहुँच पाया, तभी तो जे यहाँ तक पहुँच पाया। बीच में कोई अनमैचिंग नहीं होता तो ऑब्वियस है आगे बढ़ जाता, वो गलत हो जाता, नहीं मिलता हमें वो वर्ड, ठीक है। तो जे कहाँ तक आ गया, देखो तो जे आ गया, कहाँ तक आ गया, एन माइनस वन तक पहुँच गया। इसका मतलब पता है क्या हुआ, मैंने सारे कैरेक्टर्स मैच कर गए तभी तो जे यहाँ पहुँच गया। तो मैं यहाँ पर रिटर्न कर दूंगा कि भाई आई की जो वैल्यू थी ना वहाँ से मैच करनी स्टार्ट करी थी हमने, वहीं पर पहली अकरेंस थी, ठीक है, यही आंसर होगा। तो देखो आई की वैल्यू ज़ीरो थी ना, यही मेरा आंसर है, है ना। कितना सिंपल था। जे कहाँ पर आ गया, तो ये कंडीशन ध्यान में रखना कि अगर जे एन माइनस वन तक पहुँच गया, ठीक है, मतलब इस आई से मैंने चेक करना स्टार्ट किया था, ठीक है, जे एन माइनस वन तक पहुँच गया तो ये आई मेरा आंसर होगा, ज़ीरोथ इंडेक्स, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इसको इरेज करके ना दूसरा टेस्ट केस ले लेते हैं, ठीक है, ताकि और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब देखो ये एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, ये एग्जांपल लेते हैं, इसमें आई यहाँ से स्टार्ट हुआ मेरा, ठीक है, और यहाँ इस आई के लिए मैं अभी सर्च कर रहा हूँ यहाँ जे से, ठीक है। तो ठीक है, देखते हैं। सबसे पहले तो मैंने क्या बोला कि एस वन का आई प्लस जे, ठीक है, और एस टू का जे, ठीक है। देखते हैं एस वन का आई तो ज़ीरो है, जे भी अभी ज़ीरो है, तो एस वन का ज़ीरो हो गया, और एस टू का जे ज़ीरो है तो एस टू का ज़ीरो, एस वन का ज़ीरो क्या है, एस है, एस टू का ज़ीरो क्या है, ये भी एस है। बहुत बढ़िया, मतलब अभी आगे और चेक कर सकते हैं। तो ठीक है, जे को आगे बढ़ाते हैं, है ना, जे को मैं आगे बढ़ा के देख लेता हूँ।
ठीक है, जे मेरा आगे बढ़ गया, यानी कि वो एस मैच कर गया था, ये दोनों मैच कर गया था। ठीक है, अच्छी बात है। फिर से चेक करते हैं, एस वन का आई प्लस जे और एस टू का जे, तो एस वन का क्या हो जाएगा, आई तो मेरा ज़ीरो है और जे मेरा इस बार क्या हो गया वन, तो एस वन का वन और एस टू का वन। ठीक है, करेक्ट मैचिंग हो रही है। तो देखते हैं एस वन का वन क्या है भाई, एस वन का वन है एस, ठीक है, और एस टू का वन क्या है भाई, ए है, यानी कि दोनों इक्वल नहीं है। मतलब I is equal to zero से अगर मैं स्टार्ट करूँ तो एस टू मुझे नहीं मिलेगा। सही बात भी है, देखो यहाँ पर मैंने I is equal to zero से स्टार्ट किया तो एस ए बी नहीं मिला मुझे, एस एस मिल गया, तभी तो ब्रेक कर दिया मैंने, है ना, तभी तो ब्रेक कर दिया। इसका मतलब इस आई से मैं स्टार्ट नहीं कर सकता, तो अब मैं क्या करूँगा, ब्रेक कर जाऊँगा, जे को वापस से ज़ीरो पे ले आता हूँ, जे को वापस से ज़ीरो पे ले आता हूँ और आई यहाँ आगे बढ़ जाएगा। अब I is equal to one से देखेंगे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, बहुत सिंपल सा है, ड्राई रन करके ही आध-, आधे से ज़्यादा कोड समझ में आ जाएगा तुम्हें। ठीक है, अब देखो, ठीक है, फिर से सेम चीज़ करते हैं। एस वन का आई प्लस जे, आई की वैल्यू इस बार वन है, ध्यान देना, आई की वैल्यू वन है प्लस जे की वैल्यू ज़ीरो है, ठीक है, और एस टू की वैल्यू जे तो अभी ज़ीरो है, ठीक है, तो एस वन का वन और एस टू का ज़ीरो है ना, तो एस वन का वन क्या है भाई, एस है, और एस टू का ज़ीरो क्या है, एस है। बहुत ही बढ़िया, दोनों इक्वल है, मतलब ये दोनों मैच कर गया है। ठीक है, अगर मैच कर गया तो बहुत अच्छी बात है। जे को आगे बढ़ा देते हैं, जे को आगे बढ़ा दिया हमने। ठीक है, ठीक है, फिर से देखते हैं मैच करता है कि नहीं। तो आई प्लस जे, आई मेरा वन था और जे इस बार क्या है, जे इस बार वन है, और एस टू का जे, जे मतलब वन, ठीक है, तो एस वन का क्या हो गया, टू हो गया, और एस टू का यहाँ पर वन हो गया, दोनों इक्वल है क्या, देखते हैं। एस वन का टू मतलब ए हो गया और एस टू का वन मतलब ए हो गया। very good, दोनों मैच कर रहे हैं, यानी कि ये दोनों मैच कर, अगर मैच कर गए तो आगे और चेक करेंगे। जे यहाँ पर आ गया, ठीक है, फिर से आगे बढ़ते हैं। आई तो मेरा वन है और जे मेरा इस बार क्या हो गया, जे टू हो गया, यहाँ पर भी जे टू हो गया। तो एस वन का थर्ड है ना, एस वन का थर्ड और एस टू का टू। एस वन का थर्ड क्या है भाई, बी है, और एस टू का भी बी है। very good, दोनों मैच कर गए, मैच कर गए ये दोनों, तो बढ़िया मैच कर गए। और एक चीज़ ध्यान दो, जे कहाँ आ गया है, इसकी लेंथ एम है, इसकी लेंथ एन है, J is equal to N minus one तक आ गया, और सही बात है एन माइनस वन तक आ गया, इसका मतलब क्या है, सारा का सारा करेक्टर मैच कर गया, यानी कि हमें अपना एक स्ट्रिंग मिल गया। उसकी पहली अकरेंस कहाँ पर होगी, आई पर होगी, आई थ इंडेक्स से स्टार्ट हुआ होगा। सही बात है, देखो आई से ही स्टार्ट हुआ था मेरा एंड, इसका आंसर वन होगा, है ना। कितना सिंपल था। अभी देखो स्टोरी लिखेंगे, उसी से कोड बन जाएगा, ठीक है।
तो चलो देखो, अभी तो जो मैंने ऊपर ड्राई रन किया था ना, उसी से समझ में आ जाएगा कि कोड क्या होगा। मैंने क्या बोला, एक तो आई वेरिएबल होगा, है ना, जो बड़े वाले स्ट्रिंग में जिसमें मुझे ढूंढना है स्ट्रिंग को, उस पर आई चल रहा होगा, ठीक है। तो आई ज़ीरो से स्टार्ट होगा, ठीक है, और आई लेस देन उसकी लेंथ क्या थी, एम थी, ठीक है, आई प्लस प्लस तक जाएगा, ठीक है। तो एक फॉर लूप तो समझ में आ गया, ठीक है। अब हर आई को मैं चेक करूँगा ना कि हाँ इस आई से स्टार्ट हो सकता है क्या, जहाँ पर मुझे अपना दूसरा स्ट्रिंग मिल जाए। तो हर आई के लिए मुझे एक फॉर लूप चलाना पड़ेगा और वो फॉर लूप जे होगा, ठीक है। और किस पे चलेगा वो, जो एन, जो, जो स्ट्रिंग को मुझे ढूंढना है उसका लेंथ एन था ना, ठीक है, जे प्लस प्लस। ये तो बड़ा सिंपल है, ये तो बड़े अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। जो मैंने अभी बताया ध्यान से सुनो, मैंने क्या बोला कि ठीक है, मैंने क्या बोला, हर आई को चेक करूँगा कि इस आई से स्टार्ट हो सकता है क्या मेरा स्ट्रिंग। तो हर आई के लिए मेरे जो एक फॉर लूप चला के देखना पड़ेगा, that's why this is nested loop, ठीक है। और ये है पहला वाला फॉर लूप किसके लिए, जो हे स्टैक पे चल रहा है, ठीक है, जिसमें मुझे स्ट्रिंग को ढूंढना है। और ये है नीडल वाले स्ट्रिंग में चल रहा है जिसको मुझे ढूंढना है। यहाँ तक क्लियर है। और मैंने क्या बोला, कोई भी ऐसा पोजीशन मिल जाए जहाँ पर हे स्टैक मान लो, या तो इसको मैंने नाम एस वन दिया था, इसको मैंने नाम एस टू दिया था, याद है, ठीक है। तो ऐसे मैंने क्या बोला था कि अगर एस वन का आई प्लस जे बराबर नहीं हुआ, is not equal to needle of J, क्योंकि जे जो है वो नीडल पे चल रहा था, है ना। अगर ऐसा नहीं हुआ तो भाई ब्रेक कर जाओ, ऑब्वियस सी बात है, इस आई के लिए मुझे ढूँढने की, आगे बढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, ये आई तो ऐसे ही बेकार हो गया, है ना, तो ब्रेक कर देंगे। और अगर ऐसा नहीं है तो बढ़िया है, मैच कर गए होंगे, है ना। नॉट इक्वल हुआ तो ब्रेक कर देंगे, अगर इक्वल हुआ होगा तो बहुत अच्छी बात है, और इक्वल हो रहा है अच्छी बात तो है, लेकिन एक और चीज़ मैंने क्या बोला था कि अगर जे आगे बढ़ते बढ़ते एन माइनस वन तक चला गया, मतलब हमारा आंसर मिल चुका है, वही आई मेरा आंसर होगा। सारे कैरेक्टर मैच करके तभी तो मैं आई एन माइनस वन तक पहुंच गया, तो रिटर्न आई कर देंगे यहाँ पर, ख़त्म कहानी। और मान लेते कहीं पर भी रिटर्न नहीं करा हमें, हमें यानी कि वो वर्ड मिला ही नहीं होगा, तो और माइनस वन रिटर्न कर देंगे लास्ट में, ठीक है। कितना सिंपल था इसका कोड, है ना, brute force, simply brute force से बना दिया हमने। अब एक चीज़ देखो, एक छोटा सा ऑप्टिमाइजेशन क्या कर सकते हो, जैसे मान लेते हैं ये है मेरा L E E T leet code, ठीक है, और मुझे ढूंढना है कोड, ठीक है। तो ठीक है, कोड ये इसका इंडेक्सिंग कर रहा हूँ, zero one two three four five six seven, इसका इंडेक्स ज़ीरो वन टू थ्री, इसका लेंथ कितना हो गया आठ, इसका लेंथ हो गया चार। एक चीज़ ध्यान दो, ठीक है, आई याद है इस पे चल रहा था, आई यहाँ पर आया, फिर आई यहाँ पर आएगा, आई यहाँ पर आएगा, फिर आई यहाँ पर आएगा। आई कहाँ तक जाना चाहिए? पहले तो मैंने फॉर लूप लिखा है कि आई लेस देन एम होना चाहिए, बट मुझे नहीं लगता इतनी दूर जाने की ज़रूरत है, क्योंकि इसका लेंथ चार है ना, तो ऑब्वियस सी बात आप यहीं तक आना चाहोगे। यहाँ पर आई क्यों लाओगे? इसके बाद तो सिर्फ तीन कैरेक्टर है आपके पास, जबकि मेरे पास हमको ढूंढना चार कैरेक्टर है, है ना। तो इतने आगे क्यों जाओगे आप, यहीं तक रुक जाओ। इसके बाद चार कैरेक्टर मिल रहे हैं मुझे, तो ये मिल सकता है, है ना। तो इसका मतलब है पूरे एम जाने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से less than equal to M minus N तक ही सिर्फ जाओ। ऑब्वियसली क्योंकि एन लेंथ का ही आपको चाहिए, स्ट्रिंग जो ढूंढ रहे हो वो एन लेंथ का ही चाहिए। तो बस दैट्स इट. छोटा सा ऑप्टिमाइजेशन था, कितना सिंपल था। और time complexity M cross N है वो आपको साफ साफ दिख रहा होगा, ठीक है। ये तो समझ में आ गया। अब एक चीज़ और बता दूं, ये तो ब्रूट फोर्स है वो भी एक्सेप्ट हो जाएगा, है ना। एक और तरीका है बहुत फेमस है के एम पी एल्गोरिदम, और एक और है रैबिन कार्प, ठीक है। ये दोनों का एक अलग वीडियो मैं बनाऊंगा क्योंकि दोनों इंपॉर्टेंट है और थोड़े लेंदी जाएंगे इनके वीडियोस, ठीक है। मैंने बहुत पहले LinkedIn में एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने के एम पी एक्सप्लेन किया था दो पार्ट में, उसका मैं लिंक डाल दूंगा कमेंट में, आप वो भी देख सकते हो। बट फ्यूचर में मैं इन दोनों का अलग से वीडियो डालूंगा अपने यूट्यूब में भी, ठीक है। तो LinkedIn में जो लिंक है वो मैं डाल दूंगा कमेंट में, के एम पी का, वो देख लेना अगर आपको अभी जानना है तो। हाउएवर अभी जो ब्रूट फोर्स है उससे भी सॉल्व हो जाएगा। तो चलो सिंपल सा यार, हमने कोड तो ऑलमोस्ट लिख ही दिया, उसी को उतार देते हैं। ओके चलो कोड करते हैं।
तो चलो इसका कोड कर लेते हैं। मैं अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ ही गया होगा। तो एक काम करते हैं, मैंने क्या बोला था, इसको मैं एस वन मान लेता हूँ जिसमें मुझे स्ट्रिंग ढूंढना है, और जिस स्ट्रिंग को ढूंढना है उसको एस टू मान लेते हैं ताकि आसानी हो, है ना। Int m is equal to S one dot length था, int n is equal to S two dot length था, है ना। बस सिंपल सा मैंने क्या बोला था, फॉर लूप चलाते हैं, int i is equal to zero, i is less than equal to m minus n, है ना। ये भी मैंने रीज़न बता दिया क्यों, है ना। इसके बाद हर आई के लिए चेक करूँगा, ठीक है। For int j is equal to zero, j less than n, j plus plus, ठीक है, ये भी क्लियर है। ये मैं लिख देता हूँ कि किसके लिए मैं ये लूप चला रहा हूँ। ये चल रहा है एस वन पर और ये चल रहा है एस टू को, क्योंकि मुझे एस टू को ही ढूंढना है एस वन में, है ना। तो सबसे पहले तो ये कि अगर एस वन का i plus j is not equal to S two of j होता है तो भाई ब्रेक कर जाओ, इस आई से मुझे आंसर नहीं मिलने वाला, है ना। और अगर ऐसा नहीं है, अगर दोनों इक्वल होंगे कैरेक्टर तो अच्छी बात है, इक्वल है तो आगे बढ़ेंगे, लेकिन आगे बढ़ते बढ़ते अगर जे मेरा एन माइनस वन के बराबर हो गया, मतलब सारे कैरेक्टर्स मैच कर गए, बहुत अच्छी बात है। तो उस केस में हम रिटर्न आई कर देंगे कि इसी आई से मेरा आंसर मिल जाएगा। और ऐसा कहीं पर भी रिटर्न नहीं कर पाए तो माइनस वन लास्ट में रिटर्न करेंगे। कितना सिंपल था बताओ, ठीक है। चलो इसको रन करके देखते हैं। आई होप सारे टेस्ट केसेस पास हो जाने चाहिए। लेट्स सी, ग्रेट, सबमिट करके देखते हैं। Let's see if you are able to pass all the test cases.
Great, yes we have solve this question, we have pass all the test cases. और मैं रिपीट कर रहा हूँ कि के एम पी और एबिन कार्प के अलग वीडियोज़ होंगे। के एम पी की वीडियो मैंने LinkedIn में बहुत पहले डाली थी, उसका लिंक मैं शेयर कर देता हूँ अपने इस पे कमेंट पे, वो भी आप देख सकते हो। Okay, I hope I was able to help. कोई भी डाउट होता है raise it in the comment section और try to help you out. See you in the next video. Thank you.